आज हम बात करेंगे wipro की CTC स्ट्रक्चर और उसके पे स्लिप के बारे में कि हमें एक्चुअली in-hand salary कितनी मिलती है एज अ फ्रेशर जब हम wipro में ज्वाइन करते हैं तो। तो सबसे पहले हम ऑफर लेटर समझ सकते हैं कि wipro का CTC स्ट्रक्चर क्या है। ये है wipro का CTC स्ट्रक्चर, मेरे किसी फ्रेंड ने भेजा है। तो यहाँ पर जैसे कि हम देख पा रहे हैं जो हमारी बेसिक सैलरी है वो eleven thousand six hundred seventy rupees है। एच आर ए हमारा है five thousand eight hundred thirty five, bonus है हमारा two thousand two hundred thirty four rupees and Wipro benefit plan से four thousand eight hundred forty nine rupees. तो जो हमारा टोटल फिक्स सैलरी जो होगी हमारी होगी twenty four thousand six eighty eight हमारी एक फिक्स सैलरी होगी। और उसके बाद पीएफ का जो कंट्रीब्यूशन है एम्प्लॉयर के द्वारा वो एटीन हंड्रेड रुपीज़ का होगा। ग्रेचुइटी की बात करें तो वो अब सिक्स ट्वेंटी रुपीज़ होगी। ये आपको कंपनी में यदि आप सेम कंपनी में फाइव इयर्स रिटेन करते हैं उसके बाद ये आपको ग्रेचुइटी मिलता है। जो टोटल फिक्स्ड कंपनसेशन की बात करें तो वो twenty seven thousand one zero eight हो जाएगा। अब अदर बेनिफिट्स क्या क्या हैं wipro ज्वाइन करने के? हेल्थ बेनिफिट आपको सिक्स हंड्रेड रुपीज़ का मिलेगा जिसमें आप फिफ्टीन थाउजेंड रुपीज़ तक का क्लेम कर सकते हैं। टोटल वेरिएबल पे हमारा होगा one thousand four hundred fifty nine rupees का। तो जो हमारा CTC स्ट्रक्चर बन के आ रहा है वो हमारा बन के आ रहा है twenty nine thousand one hundred sixty seven rupees. और जो हमारा CTC स्ट्रक्चर जो एक साल का होगा वो होगा three lakh fifty thousand rupees. अब आप जानना चाहते हैं कि हमारी जो in-hand salary कितनी होगी, तो हम इसको जल्दी से जान लेते हैं in-hand salary कितनी होगी। तो जैसा कि in-hand salary में हमारा बेसिक पे इंक्लूड होता है तो one one six seven zero plus H R A हमारा इंक्लूड होता है, प्लस हमारे जो बोनस है वो वो इंक्लूड होगा, प्लस हमारा wipro बेनिफिट्स प्लान है वो भी हमारा CTC in-hand salary में इंक्लूड होता है। तो ये हमारा टोटल हो गया twenty four thousand six hundred eighty eight rupees. But दोस्तों इतना नहीं आएगा हमारे पास, इसमें से हमें एटीन हंड्रेड रुपीज़ का अप्रॉक्स पीएफ डिडक्ट होगा हमारे अकाउंट से। तो जो हमारी in-hand salary बनेगी वो बनेगी twenty two thousand eight hundred eighty eight rupees. Plus ये तो हमारी in-hand salary होगी, प्लस जैसा कि आप देख पा रहे हैं लास्ट में टोटल वेरिएबल पे है। जो टोटल वेरिएबल पे है वो है आपको तीन महीने के बाद मिलता है। मतलब आपको यदि आपने कम जनवरी फरवरी मार्च, तो आपको जो जैसे क्वार्टर खत्म होता है कंपनी का तो थर्ड मंथ में आपको ये वेरिएबल पे मिलता है। जनवरी फरवरी मार्च का आपको अप्रैल मंथ में मिल जाएगा। That is one four five nine जो होगा आपका इंटू थ्री, तो जो हमें वेरिएबल पे मिलेगा हर थ्री क्वार्टरली वो होगा हमारा one four five nine into three, ये हमारा होगा variable pay. Thank you so much, आज के लिए इतना ही। अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।
यहाँ पर हम ऐसे ही कॉर्पोरेट वर्ल्ड से रिलेटेड नई नई वीडियोस लाते रहते हैं। आप हमसे जुड़ने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और सब्सक्राइब करने के बाद साथ में ही बेल आइकन दबा दीजिए, जिससे कि कोई भी नई वीडियो आए तो आपके पास नोटिफिकेशन पहुंच जाए। Thank you, have a good day. में।